आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के मुंह में जाकर के घी जम गया है। बिहार में शराबबंदी लागू, शिशु रोग विशेषज्ञ के सम्मेलन में डॉक्टर के द्वारा शराब पिए जाने की घटना सोशल मीडिया पर जब वायरल हुआ, जो जीवन का भविष्य का निर्माण करते हैं, वैसे डॉक्टर अगर शराब पी करके ये तो महापाप कर रहे हैं। तो खाली न पूर्णिया का एयरपोर्ट का टोल फ्री नंबर दीजिएगा, न शराबबंदी के टोल फ्री के नंबर का इस्तेमाल करिएगा।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। जनता दल यूनाइटेड के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने जो दरभंगा से वीडियो वायरल हुआ है शराब को लेकर, उस पूरे मामले पर नीरज कुमार का साफ तौर पर कहना है कि इस पर किसी को भी ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं है और उस वीडियो के माध्यम से उन लोगों की पहचान की जा रही है, जो लोग भी उसमें शामिल हैं उन सभी के ऊपर कार्रवाई की जाएगी। बाकी इस पूरे मामले पर नीरज कुमार का क्या कुछ कहना है, आप उनकी बातों को सुनिए।
बिहार में शराबबंदी लागू, शिशु रोग विशेषज्ञ के सम्मेलन में डॉक्टर के द्वारा शराब पिए जाने की घटना सोशल मीडिया पर जब वायरल हुआ, पुलिस ने तुरंत उसको संज्ञान में लिया, पहचान की गई है, शराब जब्त हुआ है। लेकिन ऐसे जो डॉक्टरों का संगठन है, हम उनसे भी अनुरोध करेंगे कि ऐसे जो शिशु का इलाज करते हैं, जो जीवन का भविष्य का निर्माण करते हैं, वैसे डॉक्टर अगर शराब पी करके ये तो महापाप कर रहे हैं। तो निश्चित रूप से सरकार तो एक कार्रवाई करेगी, उनकी पहचान हो रही है, तत्संबंधी कार्रवाई भी होगी। लेकिन ये एक सामाजिक सवाल भी है कि अगर डॉक्टर ऐसा कृत्य करेंगे तो निश्चित रूप से ये तो जघन्य अपराध माना जाएगा। आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के मुंह में जाकर के घी जम गया है। 5 जनवरी 2017 को नित्यानंद राय जी जो अंगूठा छाप आपको मंत्री बनाए हुए हैं, कोई फाइल और संचिका तो आपके पास जाता नहीं है। 5 जनवरी 2017 को नरेंद्र मोदी ने गांधी मैदान में कहा था कि नीतीश कुमार ने साहसिक फैसला लिया है, केवल सरकार के बस का चीज नहीं है, तमाम दल के लोगों को सहयोग करना चाहिए। आदरणीय नित्यानंद राय जी, आप यह बताइए कि क्या भारतीय जनता पार्टी ने सामाजिक जागरूकता के लिए, शराबबंदी को सफल बनाने के लिए कोई पन्ना प्रमुख का सम्मेलन किया, कोई संगठन का कार्यक्रम तय किया, कोई टोल फ्री नंबर का इस्तेमाल किया?
तो खाली न पूर्णिया का एयरपोर्ट का टोल फ्री नंबर दीजिएगा, न शराबबंदी के टोल फ्री के नंबर का इस्तेमाल करिएगा। अगर शराब नीति गलत है तो हिम्मत है तो बोलो कि शराबबंदी खत्म करना चाहिए।
तो जैसा कि नीरज कुमार का साफ तौर पर कहना है कि जो लोग दूसरों को जीवन दान देते हैं, अगर वही लोग ऐसा काम करेंगे तो वह बिल्कुल भी ठीक नहीं है और यह एक महापाप है। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे ek news 24। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कीजिए और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।